नमस्कार दोस्तों तो अपनी बेहन से खाना खाने को कहने लगे तब वह बोली भाई, अभी चांद नहीं निकला मैं चांद की प्रतिक्षा करूँगी चांद को अर्ग दे कर ही भुजन कर सकती हूँ साहुकार के बेटे अपनी बेहन से बहुत प्रेम करते थे वो बेहन को भूग से व्याकुल नहीं देख पाए उन्होंने नगर के पास की पहाड़ी पर एक दीपक जलाया और उसे चलनी के आगे रख कर बेहन को कह दिया बेहन चान निकल आया अब तुम अपना व्रत खोल सकती हो साहुकार की बेटी अपनी भावियों से कहने लगी भावी चान निकल आया चलो अर्ग देकर भोजन कर लेते हैं सभी भावियां बोली नहीं बाई जी ये तो आपका चान निकला है हमारा चान निकलने में अभी समय है भूग से व्याकुल वो चान को अर्ग देकर भोजन करने बैट गई जैसे ही पहला निवाला खाने लगी तो उसे छीक आ गई दूसरा निवाला खाने लगी तो उसमें बाल आ गया और जैसे ही तीसरा निवाला तोड़ा तभी ससुराल से बुलावा आ गया पती बिमार है जैसे भी हालत में है तुरंट ससुराल पहुँचे उसकी मा उसे विदा करने के लिए बकसे में से कपड़े निकालने लगी बार-बार बकसे में से काले और सफेद कपड़े निकलने लगे तब मा घबरा गई और बेटी से बोली बेटा रास्ते में जो भी छोटा बड़ा मिले उसके पैर छूती जाना और जो कोई भी बूर सुहागन होने का आशिरवाद दे तो वही अपने पल्ले में गाट बांध लेना वो बोली ठीक है मा ऐसा कहकर वो अपने ससुराल की ओर चल दी चलते चलते रास्ते में उसे जो को आशिरवाद दिया ऐसे ही वो चलते चलते अपने ससुराल पहुँच गई ससुराल की आंगन में छोटी ननत खेल रही थी जब उसके पैर छुए तो उसने आशिरवाद दिया सदा सौभाग्यवती रहो पुत्रवती हो ये सुनते ही उसने अपने पल्ले पर गाट बांध और अंदर गई अंदर जाते ही देखा कि घर के आंगन में उसके पती का शव रखा है और उसे ले जाने की तयारी हो रही है वो बहुत रोई जैसे ही उसके पती को ले जाने लगे वो रोती हुई बोली मैं इन्हीं कहीं नहीं ले जाने दूंगी जब कोई नहीं माना तो सा जाने की जद करने लगी, उसकी जद के आगे हार कर सब ने कहा ले चलो इसे साथ में, वो साथ साथ शमशान भी चली गई, अंतिम संसकार का समय हुआ, तो वो बोली मैं इन्हें नहीं जलाने दूंगी, ये देख कर सब कहने लगे, पहले तो अपने पती को खा गई, अब उसक कि इसे यहीं एक जोपडी डलवा दो, वो उस जोपडी में अपने पती को लेकर रहने लगी, पती की साथ सफाई करती, उसके पास बैठी रहती, दिन में दो बार उसकी छोटी ननद, खाना देने आती थी, वो हर चौत का व्रत करती, चान को अर्ग देती, और चौत माता क कहानी सुनती, जब चौत माता प्रकट होती और कहती, करवो ले, करवो ले, भाईयों की प्यारी करवो ले, घड़ी बुखारी करवो ले, तब वो उन चौत माता से अपने पती के प्राण मांगती, लेकिन वो उसे कहती, हमसे बड़ी चौत माता आएगी, तब उनसे अपन चौतें आई, सभी यह कहकर चली गई, अब अश्विन की चौत माता बोली, तुझसे कार्तिक की बड़ी चौत माता नाराज हैं, वही तेरा सुहाग तुझे लोटाएंगी, तु उनके पैर मत छोड़ना, और सुहाग का सोला श्रिंगार का सामान तयार कर लेना, जब कार्ति की बड़ी चौत करवा चौत आई, तो उसने अपनी छोटी ननत से सोला श्रिंगार का सामान मंगवाया, जब सास को यह पता चला, तो वह बोली, पागल हो गई है ये, जो मांगती है दे आओ, साहुकार की बेटी ने करवा चौत का वरत रखा, चांद को अर्ग दिया, और जोट जलाई, जब चौत माता प्रकट हुई तो बोली, करवो ले, करवो ले, भाईयों की प्यारी करवो ले, दिन में चांद उगाने वाली करवो ले, घणी बुखारी करवो ले, उसने उनके पैर पकड़ लिये, और बोली, माता, मुझे मेरा सुहाग वापस करो, तब च आपके पैर तब तक नहीं छोड़ूंगी, जब तक आप मेरा सुहाग वापस नहीं करती, अब चौत माता ने एक-एक करके उससे सुहाग का सामान मांगा, उसने सुहाग का सारा सामान चौत माता को दे दिया, तब चौत माता ने अपनी आख से काजल निकाला, नाखनों से महंदी निकाली, मांग से सिंदूर निकाला और उसे करवे में घोल कर छोटी उंगली का छीटा दिया, जिससे उसका पती जीवित हो गया, चौत माता जाते जाते उसकी जोपडी पर लात मार गई, जिससे उसकी जोपडी महल बन गई, उसका पती जीवित हो गया, जब छोटी ननत खाना लेकर आई तो देखा भावी की जोपड़ी की जगह महल खड़ा है वो दोड़ी दोड़ी छोटी ननत के पास गई और बोली बाईसा आपका भाई वापस आ गया जाओ सासुजी को कहो गाजे बाजे से हमें लेने आए छोटी ननत दोड़ी दोड़ी मा के पास मा बोली भाबी के साथ तेरा भी दिमाग खराब हो गया है वो बोली नहीं मा मैंने देखा है सच में भाई जिन्दा हो गया है सभी घरवाले गाजे बाजे के साथ अपने बेटे को लेने पहुचे बेटे को जिन्दा देखकर सास बहु के पैर छूने लगी और बहु सास के प साल बर पहले ही भेज दिया था, ये तो तेरे भाग्य से वापस आया है। हे चौत माता, जैसा दुख पहले साहुकार की बेटी को दिया, वैसा किसी को भी मत देना। और जैसे बाद में उसको सुहाक का वर्दान दिया, वैसे ही इस कहानी को कहते, सुनते और हूकार भरते, सब पर क्रपा करना, जै चौत माता।